नमस्कार दोस्तों, विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज दोस्तों 5 दिसंबर 2022 से संबंधित जो महत्वपूर्ण Current Affairs है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। आप लोग दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न है। 5 दिसंबर 2022 नई दिल्ली में आयोजित होने वाले पहले millets smart nutritive food conclave में मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो दोस्तों पहली बात तो आप लोग ये ध्यान रखें, जो millets smart nutritive food conclave आयोजित होगा यह नई दिल्ली में होगा और इसमें दोस्तों जो मुख्य अतिथि के रूप में कौन शामिल होंगे तो पीयूष गोयल, जो दोस्तों हमारे वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं, ये दोस्तों मुख्य अतिथि इसमें होंगे। बात की जाए दोस्तों कि बाजरा वर्ष या मोटा अनाज वर्ष या मिलेट्स वर्ष, यह किस वर्ष को घोषित किया गया तो 2023 को। आपसे प्रश्न बन सकता है कि किस वर्ष को बाजा बाजरा वर्ष या मोटा अनाज वर्ष या मिलेट्स वर्ष घोषित किया गया तो दोस्तों 2023 को। ये तो दोस्तों जो बाजरा वर्ष है, मोटा अनाज और मिलेट्स वर्ष, इनको दोस्तों 2023 को घोषित किया गया। आगे दोस्तों देखिएगा, बाजरा जो है इसका सर्वाधिक जो 41% उत्पादन है वह केवल हमारे भारत में होता है और भारत में भी दोस्तों पहला स्थान किस राज्य का है तो राजस्थान का। आप लोग ध्यान रखें दोस्तों, बाजरा जो है सर्वाधिक हमारे भारत में उत्पादित होता है, कुल दोस्तों उत्पादन का 41% और भारत में दोस्तों जो राजस्थान राज्य है हमारा यह सर्वाधिक उत्पादन करता है। दोस्तों जो हमारा ये कॉन्क्लेव हुआ है इसमें दोस्तों जो नॉलेज बुक यह किसने जारी की तो दोस्तों जो नॉलेज बुक है यह हमारे यस बैंक द्वारा जारी की गई। आप लोग ध्यान इसका भी रखें कि नॉलेज बुक किसके द्वारा जारी की गई तो यस बैंक द्वारा। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, विश्व डेयरी शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो दोस्तों विश्व डेयरी शिखर सम्मेलन 2022 इसका आयोजन किया गया उत्तर प्रदेश के नोएडा शहर में। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी किस देश ने की? तो दोस्तों इस जो यह शिखर सम्मेलन हुआ है विश्व विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन, इसका आयोजन किया है भारत ने। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत का पहला पशु स्वास्थ्य सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो दोस्तों नई दिल्ली में। भारत का पहला पशु स्वास्थ्य सम्मेलन जो है यह नई दिल्ली में आयोजित किया गया। अगला दोस्तों प्रश्न, किस शहर में तेरहवें फिक्की ग्लोबल स्किल्स समिट 2022 की मेजबानी की? तो दोस्तों नई दिल्ली ने जो तेरहवें फिक्की ग्लोबल स्किल समिट 2022 हुआ है इसकी मेजबानी नई दिल्ली ने की। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, जो संयुक्त अरब अमीरात है, इसमें दोस्तों आयोजित अबू धाबी अंतरिक्ष बहस में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों जो हमारे science and technology state minister हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन्होंने दोस्तों भारतीय जो प्रतिनिधिमंडल है इसका नेतृत्व किया है। बात की जाए दोस्तों 2022 में हमारे भारत की ओर से दोस्तों इसरो की ओर से जो तीन पी एस एल वी सी दोस्तों P S L V rocket के दोस्तों जो तीन उपग्रह छोड़े गए हैं, इनमें से दोस्तों पी एस एल वी सी बावन जो है इसके द्वारा दोस्तों ई ओ एस जीरो फोर उपग्रह लॉन्च किया गया। यह दोस्तों 2022 का हमारा पहला उपग्रह था। इसके अलावा दोस्तों दूसरा जो है पी एस एल वी सी तिरपन, इसके द्वारा दोस्तों सिंगापुर के तीन उपग्रह भेजे गए। और दोस्तों अभी हाल ही में आपको पता होगा जो पी एस एल वी सी चौवन के द्वारा ई ओ एस जीरो सिक्स यह हमारे भारत का उपग्रह, उसके अलावा दोस्तों भूटान के उपग्रह लॉन्च किए गए। इसमें दोस्तों जो पी एस एल वी सी चौवन है इसके द्वारा कुल नौ उपग्रह लॉन्च किए गए। आप लोग ध्यान रखिए दोस्तों ये दो हज़ार जो बाईस है इसके तीन जो तीन हमारे लॉन्चिंग सिस्टम है, लॉन्चिंग सिस्टम इसके द्वारा तीन उपग्रह जो है छोड़े गए। इसमें आप लोग इनका तीनों का ध्यान रखें कौन कौन से उपग्रह किसके द्वारा लॉन्च किए गए। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस देश के द्वारा आयोजित स्टेम सुपर स्टार प्रतियोगिता में तीन भारतीय मूल की महिलाएं चयनित हुई? तो दोस्तों जो S T M S T E M super star प्रतियोगिता है इसमें दोस्तों जो एस टी ई एम है इसका अर्थ हुआ है एस से साइंस, टी से टेक्नोलॉजी, ई से दोस्तों इंजीनियरिंग और एम से मैथमेटिक्स। तो दोस्तों इसमें जो सुपरस्टार प्रतियोगिता यह हुई है इसमें दोस्तों तीन भारतीय मूल की महिलाएं चयनित हुई। यह दोस्तों जो प्रतियोगिता है यह ऑस्ट्रेलिया में आयोजित की गई। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भारत की सांस्कृतिक विरासत या दोस्तों अमूर्त धरोहर कुल कितनी है? तो आपको पता होगा या दोस्तों हमारी है चौदह। इसमें दोस्तों नवीनतम की बात की जाए कि हमारी भारत की नवीनतम अमूर्त धरोहर कौन सी है तो आपको पता होगा जो दुर्गा पूजा है पश्चिम बंगाल की दोस्तों, यह नवीनतम अमूर्त धरोहर है हमारी। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, चार दिसंबर 2022 को नौसैन्य का स्थापना दिवस मनाया गया। तो दोस्तों यह पूछ रहा है कि कौन से क्रम का मनाया गया, तो इक्यावनवा जो है नौसेना का स्थापना दिवस मनाया गया। इस जो नौसेना है इसका स्थापना दिवस मनाया जाता है चार दिसंबर को। और वायुसेना का स्थापना दिवस आपको पता होगा आठ अक्टूबर को मनाया जाता है। और जो थल सेना दिवस है हमारा वह पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। दोस्तों जो नौसेना दिवस है यह चार दिसंबर को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि दोस्तों चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर दोस्तों नौसेना के द्वारा, हमारी भारतीय नौसेना है, इसके द्वारा ऑपरेशन ट्राइडेंट या ऑपरेशन त्रिशूल, या दोस्तों जो ऑपरेशन जो है यह कराची बंदरगाह को इसी के द्वारा तबाह किया गया था। आपको पता होगा जो उन्नीस सौ इकहत्तर है, भारत पाकिस्तान में जो युद्ध हुआ, यह बांग्लादेश को आज़ादी के, बांग्लादेश की आज़ादी के लिए हुआ। तो इसी दिन दोस्तों जो चार दिसंबर है, इसी दिन जो हमारी भारतीय नौसेना है उसके द्वारा कराची पोर्ट जो पाकिस्तान का, पाकिस्तान है में है, इसी को दोस्तों तबाह किया गया था। इसीलिए चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। और इस बार दोस्तों इसका इक्यावनवां जो है स्थापना दिवस मनाया गया। इसमें दोस्तों मुख्य अतिथि के रूप में हमारे राष्ट्रपति जो द्रौपदी मुर्मू जी हैं, या दोस्तों मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुई। बात की जाए दोस्तों ऑपरेशन मेघदूत, आपको पता होगा ऑपरेशन मेघदूत उन्नीस सौ चौरासी को हुआ। इसमें दोस्तों जो ऑपरेशन मेघदूत था यह सियाचिन पर विजय के लिए ऑपरेशन चलाया गया था। ऑपरेशन मेघ चक्र, तो दोस्तों यह ऑपरेशन जो है बाल यौन शोषण को रोकने के लिए चलाया गया ऑपरेशन मेघ चक्र। आप लोग इनका दोस्तों ध्यान रखें। ऑपरेशन मेघदूत जो है उन्नीस सौ चौरासी को चलाया गया सियाचिन पर विजय के लिए, और ऑपरेशन मेघ चक्र जो है यह बाल यौन शोषण को रोकने के लिए चलाया गया। बात की जाए दोस्तों ऑपरेशन ऑक्टोपस का, हाल ही में दोस्तों यह ऑपरेशन जो ईडी और एनआईए है इसके द्वारा चलाया गया। और यह दोस्तों जो पीएफआई है, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, इसको दोस्तों बैन करने, करने के लिए यह ऑपरेशन चलाया गया। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, किस देश में दृष्टिबाधित टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप का आयोजन किया जाएगा? तो दोस्तों भारत में टी ट्वेंटी जो दृष्टिबाधित लोग दोस्तों जो दृष्टिबाधित हैं उनके लिए दोस्तों टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप का आयोजन भारत द्वारा किया जाएगा। इसमें कुल जो टीमें हैं वह सात टीमें हैं और इसका दोस्तों जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया वह हमारे भारतीय जो क्रिकेटर हैं युवराज सिंह, इनको दोस्तों इस जो क्रिकेट विश्व कप है इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, भारत के किस शहर में पहला राष्ट्रीय तटीय सुरक्षा सम्मेलन 2022 आयोजित किया गया? तो दोस्तों जो चेन्नई तमिलनाडु का शहर है इसी में पहला राष्ट्रीय तटीय सुरक्षा सम्मेलन 2022 आयोजित किया गया। इसमें दोस्तों भारत के अलावा श्रीलंका, मालदीव और मॉरिशस, इस इन दोनों इन दोनों दोस्तों जो तीन देश हैं इन्होंने भाग लिया इसमें। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है। और इस बार 2022 की थीम क्या है? मिट्टी जहाँ से भोजन शुरू होता है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसकी थीम जरूर आप लोग ध्यान रखें। इसकी थीम क्या है? मिट्टी जहाँ से भोजन शुरू होता है।
दोस्तों जो विश्व मृदा दिवस है, इस, यह दोस्तों विश्व खाद्य एवं कृषि संगठन जो है हमारा एफ ए ओ, इसी के द्वारा दोस्तों यह दिवस मनाया जाना प्रारंभ किया गया। दोस्तों 2022 की कुछ जो महत्वपूर्ण थीम है आप लोग उनको देख लीजिएगा। 21 जून आपको पता होगा इस दिन योग दिवस होता है और थीम क्या है इसकी, मानवता के लिए योग। 5 जून दोस्तों आपको पता होगा विश्व पर्यावरण दिवस, इसकी थीम क्या है, ओनली वन अर्थ। 11 जुलाई दोस्तों विश्व जनसंख्या दिवस, इसकी थीम क्या है, 8 अरब की पृथ्वी। आपको पता होगा इस बार जो हमारी जनसंख्या है वह 8 अरब को छू चुकी है, तो इसीलिए दोस्तों 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस की थीम थी 8 अरब की पृथ्वी। 16 सितंबर दोस्तों ओजोन दिवस मनाया जाता है और थीम क्या है, मॉन्ट्रियल एट द रेट पैंतीस। तो दोस्तों आप लोग इनका जो थीम है इनकी आप लोग ध्यान रखें इनका। और 22 मार्च दोस्तों विश्व जल दिवस, इसकी थीम क्या है, इनविजुअल को विजुअल करना, इनविजुअल को विजुअल करना। दोस्तों जो ये हैं हमारी थीम है कुछ, आप लोग इनका विशेष का ध्यान रखें। इनमें से कुछ दोस्तों हैं या परीक्षा में हमारी पूछी जा चुकी हैं, तो आप लोग इनका जरूर ध्यान रखें। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है the Chipko movement a people's history पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों Chipko the the Chipko movement a people's history इस पुस्तक के लेखक हैं शेखर पाठक। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो दोस्तों राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग का अध्यक्ष राजीव लक्ष्मण करंदी करंदीकर जो हैं, इनको दोस्तों राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग दोस्तों जो एन एस सी है, इसका दोस्तों मुख्यालय है नई दिल्ली में, स्थापना इसकी हुई है 2005 को। दोस्तों जो राजीव लक्ष्मण करंदीकर हैं, इन्होंने दोस्तों ईवीएम में जो वीवीपैट है इसका सत्यापन इन्हीं के द्वारा किया गया था। बात की जाए दोस्तों राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, यह मनाया जाता है उनतीस जून को। और उनतीस जून को क्यों मनाया जाता है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस? क्योंकि इसी दिन पीसी महान महालनोबिस जो है इनका जन्म दिवस उनतीस जून को ही होता है। दोस्तों जो पीसी महालनोबिस हैं, जो हमारी सेकेंड फाइव ईयर प्लान है, इन्हीं के मॉडल पर आधारित है। पीसी महालनोबिस के मॉडल पर हमारा द्वितीय जो पंचवर्षीय योजना है यह आधारित है। दोस्तों जो भारतीय सांख्यिकी संस्थान है, इसकी स्थापना भी पीसी महालनोबिस ने ही की थी। आप लोग इनका भी ध्यान रखें। आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।